मा के हाथ का खाना बिहारी खाना में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे केला के फूल का सब्जी अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब कॉमेंट शेयर जरूर कीजिएगा ओपर का जो पत्ता है हम उतार दिएंगे तरह का है अब इस के आगे में एक पत्ती को भी हम हटा देंगे इसको हम फेक देंगे और एक और हम आप तोर करके आपको दिखा रहे हैं इसको खोलिए खोलने के बाद एक डंठल के तरह निगलेगा जो उपर गोल रहेगा एक पत्ती दोनों हटा के फेक देना है और अच्छा वाला भाग रख लेना है सब हम इसी तरह से बना लिए हैं सब निकाल लिए हैं इतना उसमें से जो डंठल दिखाया वह निकल गया है अब जो बीच वाला भाग है उसका हम दो टुगड़ा करके करके आपको जितना बड़ा साइज अच्छा लगी उतना ही बड़ा साइज काटी है फूल को हम धो करके इसको भी हम काट लेते हैं काट करके हम तुरंत पानी में रख देंगे नहीं तो काला हो जाएगा हल्दी रख करके इसको मिला देते हैं नमक रख करके हम इसको मिला देंगे नमक थोरी से ही डाले हैं लॉकडाउन में जो सबजी आसानी से मिल जाता है उसी को हम अच्छा तरह से बना लेते हैं हो गया है अच्छी तरह से अब इसको हम निकाल लेते हैं निकाल करके इसमें हम रख देंगे पाई चुलहा जला करके कराही चला दिये हैं तेल रख देते हैं जीरा रख देते हैं जीरा चटक जाएगा तब हम तीन ठोटेश पत्ता रख दिये हैं अब हम प्याज रख करके भूज लेते हैं गोल्डन कलर का हो जाएगा प्याज तम्तुरह से लहसुन पेष्ट रख देंगें थोरा सा लसुन पेष्ट हम भूज लिए हैं इसके बाद टमाटर रख देते हैं टमाटर में से पानी निकल गया है अब हम मसला रखेंगे धनिया हल्दी मिर्ची सब हम एकी साथ रख देते हैं मसला रख करके हम अच्छी तरह से भूज लेते हैं जीर मरीच अध्रक का हम पेष्ट बना लेते हैं हम जो केला का फूल उबाल करके रखे थे उसको हम मसला में रख करके और भूज लेंगे अब हम नमक रख देते हैं नमक रख के हम इला लेंगे अब थोरा देर हम मसाले के साथ भूज लेंगे इसके बाद जीरा मरीच और अध्रक का जो पेष्ट बनाए हैं उसको रख करके भी हम थोरा देर भूज लेंगे मसाला रख करके जीर मरीच हम गुज़ दिये हैं अब इसमें हम पानी रख देते हैं पानी रखने के बाद तुरा दिर हम ढख करके पका लेंगे अब ढखन हटा करके हम गर्म मसाला रख देते हैं गर्म मसाला रख करके मिला देंगे फिर ढख करके फिर दिर हम पका लेंगे चुला पंद कर देंगे पकने के बाद सब जीमन करते यार है अगर आपको अच्छा लगे तो अब लाइक जरूर कीजिएगा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद